So hello everyone, welcome back to Zero YouTube channel. This is Shivani Keswani और आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ डीआई, जिससे सबको बहुत ज्यादा डर लगता है, लेकिन यहाँ पे मैं स्टेप बाय स्टेप फॉर्मूला आपको बताऊंगी जिससे आपका डर खत्म हो जाएगा। और ये स्पेशली मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रही हूँ, मुझे सबसे ज्यादा अगर किसी सब्जेक्ट से डर लगता था तो वो क्वांट्स था, क्योंकि बहुत मेहनत करने के बाद भी इसमें ज्यादा कुछ सुधार नहीं आया। पहले मैं आपको मेंस के मार्क्स बता देती हूँ ibps po मेंस के, क्योंकि sbi po में तो सेक्शनल बताते नहीं है मार्क्स। तो ibps po में साठ नंबर का डीआई आता है, पैंतीस क्वेश्चंस आते हैं, तो मेरा स्कोर बना था चौबीस, ठीक है। तो मेरा डीआई में अच्छा खासा स्कोर बन जाता है। मैंने किस तरीके से इतना स्कोर मैनेज किया, बावजूद मुझे मैथ्स का बहुत डर लगता है, मुझे क्वांट से बहुत डर लगता है, डीआई से बहुत ज्यादा डर लगता है, फिर भी मैंने इतना अच्छा स्कोर कैसे अटेन किया वो मैं इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ। चाहे आप बिगिनर हैं, चाहे आप अच्छा खासा पढ़ लेते हैं, स्टिल आपको प्रॉब्लम है, तो भी आपके लिए वीडियो बहुत ज्यादा यूजफुल होने वाला है, आखिरी तक जरूर देखिएगा। So let's get started without any further delay. तो देखो, सबसे पहले तो मैं आपको यहाँ पे एक वीडियो शो कर रही हूँ, इस वीडियो को जा, जाके आप देख लेना। अब उसमें आपको क्या क्या देखना है वो मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले आपके बेसिक्स क्लियर होने चाहिए। प्रीलिम्स आपने दिया है, आप मेंस की तैयारी कर रहे हैं, डीआई बेसिकली मेंस का ही हैवी होता है, प्रीलिम्स का तो हमें बन जाता है। तो यहाँ पे मैं मान के चल रही हूँ कि आपके बेसिक्स क्लियर है। अगर आपके बेसिक्स क्लियर नहीं है तो वो मैं आपको बता देती हूँ। इस वीडियो में मैंने एक एक वीडियो शो किया है कि आपको कौन कौन सा वीडियो देखना है किस किस पर्टिकुलर टॉपिक के लिए, जिससे कि आप कैलकुलेशन स्पीड अप कर पाओ अपना। अब कैलकुलेशन को स्पीड अप करने की क्या जरूरत है, जब डीआई का हैवी सा क्वेश्चन हमारे सामने आता है तो हम बहुत डर जाते हैं, लेकिन जैसे जैसे हम उसको पढ़ना सम, पढ़ना शुरू करते हैं, समझने आने लगता है, तो उसके बाद हमें जल्दी से उसे सॉल्व करना आना चाहिए। तो कैलकुलेशन स्पीड आपने प्रीलिम्स में ही बिल्डअप की होगी, मैं मान के चल रही हूँ। अगर आपने नहीं की है, आपको नहीं पता है कहाँ से कर सकते हो, तो यहाँ से इस वीडियो में मैंने आपको सब बता रखा है कैसे आपको एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन कैसे आप स्पीड अप कर सकते हो, प्लस आपको क्यूब्स, स्क्वायर्स के लिए कौन से वीडियोस देखने हैं, आपको रूट्स कैसे निकालने हैं जल्दी से, ashish arora सर के वीडियोस मैंने उसमें टैग किए हैं। अप्रोक्सीमेशन, सिंप्लीफिकेशन के लिए क्या करना है, टेबल्स कैसे करने हैं, हंड्रेड आप अपने परसेंटेज को फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट कर सकते हो, सारे वीडियोस मैंने उसमें टैग करके आपको बताए।
तो वो वीडियो एक बार देख लेना अभी तक अगर आपका कैलकुलेशन स्पीड अच्छा नहीं है तो। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं हम कि आपकी कॉम्प्रिहेंशन स्किल्स भी इसमें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब इतने लंबे लंबे इतने लेंदी क्वेश्चंस आते हैं तो आप डर जाते हो और पढ़ते हो तो समझ में नहीं आता है। जब मैंने स्टार्ट की थी तैयारी तो मुझे भी नहीं समझ में आता था, लेकिन आप, अगर आपकी कॉम्प्रिहेंशन स्किल्स अच्छी हैं, अगर आपकी इंग्लिश आपको अच्छी आती है तो फिर आपको चीजें बनने लगती हैं। इसलिए इंग्लिश के एडिटोरियल जरूर आप पढ़ते रहना, वो आपको इंग्लिश में तो हेल्प करेंगे ही, वो आपको क्वांट्स और रीजनिंग में भी हेल्प करेंगे, क्योंकि मेंस में इतने लंबे क्वेश्चंस आते हैं कि उसको कॉम्प्रिहेंड करना बहुत मुश्किल हो जाता है, तो वो इंग्लिश आपकी यहाँ पे भी काम आएगी। अब आ जाते हैं प्रीलिम्स में आपने कुछ बेसिक चैप्टर्स पढ़े होंगे, जैसे परसेंटेज, एवरेज और रेशियो प्रोपोर्शन जैसे, क्योंकि उसमें डीआई उन्हीं की आती है। प्रीलिम्स और मेंस की डीआई में यही फर्क होता है, बेसिक टॉपिक्स की डीआई प्रीलिम्स में आ जाती है और जो बाकी अर्थमेटिक टॉपिक्स हो गए जैसे time and work, speed time distance, mixture alligation, इन सारे टाइप की डीआईज आपको मेंस में देखने मिलती है। तो आपके जो बेसिक चैप्टर्स हैं वो क्लियर होने चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं वो घुमा फिरा के वही चीजें पूछते हैं। अगर आप क्वेश्चंस देखोगे तो इतना परसेंटेज मोर, इतना परसेंटेज लेस, परसेंटेज चेंज क्या है, ठीक है, एवरेज क्या है, ये सारी चीजें पूछते हैं घूम फिर के। इसलिए आपके ये चीजें आपकी बिल्कुल अच्छी होनी चाहिए। भले डीआई किसी भी अर्थमेटिक टॉपिक पे आए, बट आपके ये तीन चैप्टर्स जो बेसिक चैप्टर्स हैं वो तो आपके बहुत ही अच्छे से आपके क्लियर होने चाहिए। फिर आपको कुछ बेसिक डीआईज आनी चाहिए, ठीक है, जैसे डीआई को अप्रोच कैसे करना है वो आपको आना चाहिए, ठीक है, पाई चार्ट को कैसे अप्रोच करना है, बार ग्राफ को कैसे करना है, उसके लिए आप बहुत सारे वीडियोस अवेलेबल हैं यूट्यूब पे। ashish arora सर बहुत अच्छा पढ़ाते हैं डीआई को अप्रोच कैसे करना है, बहुत ही अच्छी। अंकुश लांबा सर भी पढ़ाते हैं, अगर आप देखना चाहो, अगर आपको बिल्कुल बेसिक से समझना है तो अंकुश लांबा सर के वीडियोस बहुत हेल्पफुल होंगे। अड्डा के भी कई सारे टीचर्स हैं जो क्वांट्स पढ़ाते हैं, तो उनके डीआई के क्लासेस आप देख सकते हो। सिर्फ बेसिक ज्ञान लेने के लिए, सिर्फ बेसिक बेसिक आपको समझ में आ जाए कि एक डीआई को अप्रोच कैसे किया जाता है। उसके बाद आपको क्या करना है, बहुत सारी प्रैक्टिस करनी है, प्रैक्टिस बहुत ही ज्यादा आपको करनी है, क्योंकि देखो ये कुछ ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जहां पे आपको प्रैक्टिस ही हेल्प कर सकती है। अगर आप प्रैक्टिस नहीं करते हो तो फिर आपकी जो चीजें हैं वो ठीक नहीं होंगी। तो प्रैक्टिस करने के लिए मैं बहुत ही अच्छा सोर्स आपको बता रही हूँ, जहां पे अगर आपने वो कंप्लीट कर लिया जो सोर्स मैं आपको बता रही हूँ, तो आपकी डीआई मानो या ना मानो आपके डीआई में नंबर आराम से इंक्रीज हो जाएंगे। और ये ashish arora सर की ही बुक है, ये बुक आप देख सकते हैं, डीआई 360 बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है। मैं आपको इसमें बताती हूँ कि क्या क्या चीजें हैं तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा कि आपके लिए क्यों इतनी बेनिफिशियल है। यहाँ पे आपको मिलता है पांच चार लेवल के डीआईज, ठीक है। इसमें आपको डीआई जो क्वांटिटी बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं वो भी इसमें मिल जाएंगे आपको।
अब इसमें क्या होगा, जब आप लेवल वन लेवल टू को सॉल्व करोगे, अगर आप थोड़ा बहुत मैथ्स जानते हो तो लेवल लेवल वन और लेवल टू आपसे आराम से सॉल्व हो जाएगा। लेकिन अगर आपने थ्री और फोर को कंप्लीट कर लिया, कहने का क्या मतलब है, ये पूरी बुक आपको कंप्लीट करनी है। अगर आपने वो कंप्लीट कर लिया तो डीआई में आपको कभी भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि बेसिक्स आपने यूट्यूब से सीख लिए, क्वेश्चंस आप यहाँ से प्रैक्टिस कर लोगे, बहुत ही शानदार एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है यहाँ से अगर आप सॉल्व करते हो तो, ठीक है। यहाँ पे आपको बहुत सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे, क्वेश्चंस की कोई कमी नहीं है, प्लस आपको डिटेल्ड एक्सप्लेनेशंस भी मिल जाएंगे और आपको स्टेप बाय स्टेप आपका लेवल इंक्रीज किया जाएगा, जिससे कि आपको और जो बेहतरीन वाले डिफिकल्ट क्वेश्चंस होते हैं उसकी भी आदत पड़े। जैसे अगर मैं आपको यहाँ पे बताऊं तो यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि लेवल वन के क्वेश्चंस अगर आप सॉल्व करते हो तो वो आपको एक नॉलेज, बेसिक नॉलेज दे देंगे, बिगिनर्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट, ठीक है। जैसे ही आपको ये बेसिक नॉलेज हो जाएगा, आप लेवल टू पे बढ़ोगे तो लेवल टू पे आपके क्लेरिकल एग्जाम्स का पूरा कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद आपको आगे नहीं बढ़ना है। लेकिन अगर आप पीओ एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हो तो लेवल थ्री और level four near to PO exams है। अगर आप आरबीआई ग्रेड बी की भी तैयारी कर रहे हो या दूसरे रेगुलेटरी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो, जहां जहां क्वांट्स आता है वो सारे यहाँ पे लेवल थ्री और लेवल फोर में कवर हो जाएंगे। प्लस इसमें बहुत अच्छी चीज मुझे ये लगी कि ये latest pattern last two three years में जो भी क्वेश्चंस आए हैं उस पर बेस्ड है, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आपको सारे जो लेटेस्ट पैटर्न के डीआई चल रहे हैं वो सारे मिल जाएंगे आपको, और प्लस नए नए पैटर्न्स हर साल आते रहते हैं तो उसकी आपको फिक्र नहीं करनी है, जो रिपीट होते रहते हैं वो आपके यहाँ से कवर हो जाएंगे, ठीक है। तो प्रैक्टिस आप यहाँ से कर सकते हो। तो मैंने आपको सिंपल स्ट्रैटेजी बताई। सबसे पहले तो आप अपने बेसिक्स क्लियर करो, बेसिक्स में आप अपनी कैलकुलेशन स्पीड पे सबसे पहले फोकस करो, फिर जो बेसिक चैप्टर्स हैं जैसे कि परसेंटेज, एवरेज, रेशियो, प्रपोर्शन, उनको क्लियर करो। उसके बाद आप थोड़ा सा इंग्लिश पे भी फोकस करो कि अगर आपको कॉम्प्रीहेंड करने में दिक्कत आ रही है, आपको क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा है, तो आपकी इंग्लिश की भी कहीं ना कहीं दिक्कत हो सकती है। फिर आप अप्रोच सीखो, अप्रोच सीखो कि किस तरीके से आपको डीआई को अप्रोच करना चाहिए, डीआई किस तरीके से सॉल्व की जाती है। उसके बाद आप प्रैक्टिस करो, प्रैक्टिस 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 करते जाओ और फिर क्विजेस लगाओ और आप अपने मॉक टेस्ट तो देते ही रहते हो। तो ये आपको करना है, इससे आपकी कट ऑफ आराम से क्लियर होगी। प्लस अगर आप चाहते हो आपका क्वांट अच्छा है तो आप इस मेथड से बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो क्वांट्स में, ठीक है। तो ये मैंने आपको पूरी स्ट्रेटजी बता दी जो मैंने पर्सनली फॉलो की है अपने लिए भी। आ, मैंने धीरे धीरे करके पहले बेसिक टॉपिक्स को क्लियर किया, फिर जो हाई लेवल टॉपिक्स थे अर्थमेटिक के उसको क्लियर किया, और फिर मैंने डीआई को टारगेट करने की कोशिश की, कैसे अप्रोच किया जाता है वो सारी चीजें सीखी मैंने। तो इस वीडियो में बस इतना ही, आगे बढ़ेंगे, आगे अगले वीडियो में मिलेंगे। So keep watching and keep studying also and take care of your health. Thank you, bye bye.